हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास थर्ड का EVS का सैंपल पेपर की किस तरह का आपका जो अभी सेशन ending exam है हो सकता है। सो, सबसे पहले कॉम्पिटेंसीज हैं, observation and reporting ten marks का, identification and classification fifteen marks and discovery of facts भी फिफ्टीन मार्क्स, टोटल आपका फोर्टी मार्क्स का हो जाएगा। ऑब्जर्वेशन में आपको चीज़ें दी जाएंगी, पिक्चर्स होंगी, आपको आंसर्स देना। आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन में भी सेम रहेगा, कुछ पिक्चर्स होंगे और कुछ क्वेश्चन दिए होंगे। डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स में मोस्टली आपके क्वेश्चंस होंगे जिनका आपको आंसर देना है। तो स्टार्ट करते हैं। Observe the picture and name the person called, तो इसे हम क्या बोलते हैं? Potter. Observe the picture and the name the traditional game played by them. So ये कौन सा गेम खेल रहे हैं यहाँ पर? Gilli danda. Observe the picture and write the name of the type of house. ये कौन सा है? Igloo. Now the picture and write the name of the things that we get from the post office. तो इसमें हमें क्या है, ये पोस्ट कार्ड है और ये स्टैम्प है। अब ये जो फैब्रिक यहाँ दिखाए गए हैं ये नेचुरल है या फिर आर्टिफिशियल है? अब आर्टिफिशियल या सिंथेटिक एक ही है, तो आर्टिफिशियल है ये, नेचुरल नहीं है, क्योंकि नेचुरल में आपका कॉटन, जूट और सिल्क वॉर्म वगैरह आते हैं, सॉरी सिल्क आता है जो कि ये नहीं है, तो इसे आर्टिफिशियल या सिंथेटिक आप कुछ भी बोल सकते हैं। Now observe the picture and name the medicinal plant. तो ये कौन सा प्लांट है यहाँ पर? नीम का, और ये तुलसी। Now observe the picture encircle any two natural things. तो जो भी नेचुरल है, कोई भी दो आपको करनी है, मैंने यहाँ पर सब कर दी है, आप कोई भी दो नेचुरल थिंग्स को यहाँ पर सर्कल कर सकते हैं। Observe the picture name the script. तो ये कौन सी स्क्रिप्ट है? Braille script. अब ये जो पिक्चर है ये किसके लिए यूज़ की जाती है? हॉस्पिटल्स के लिए। अब इन दोनों में से बताना है कौन सा एनिमल है जो प्लांट्स भी खाता है और जो है मीट वगैरह भी खाता है। सो वो कौन सा है? बेर जो है दोनों चीज़ें खाता है। आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन है अब यहाँ पर। Give an example of a natural fibre, कौन सा है? कॉटन, जूट, सिल्क, आप कोई भी एक बोल सकते हो। Name the four direction, so कौन सी है? East, west, north and south. The family in which only parents and their children stay in known as, जिसमें सिर्फ पेरेंट्स उनके बच्चे रहते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? Nuclear. Write the full form of PIN, postal index number. Write any two natural sources of water, तो क्या है? रेन एंड रिवर दोनों जो है नेचुरल सोर्सेज हैं वाटर के। Why are the houses in hills built with sloping roof? इस तरह की रूफ क्यों बनाई जाती है जहाँ पे हिल वाली जगह पे? सो क्यों होती है? Because these roof help the snow and the water to slip off the roof easily. अब मैच द फॉलोइंग, अब यहाँ पर इनकी पिक्चर साथ साथ हो गई है। जो सो जो थर्ड पिक्चर है वो पंजाब के लिए है, ये वाली, ओके। और जो लास्ट वाली पिक्चर है ये तमिलनाडु की है, एंड असम के लिए फर्स्ट वाली पिक्चर है ये जो बिहू वाला उनका डांस हो रहा है, एंड महाराष्ट्र की ये पिक्चर है। तो इस तरह से मैच करना है। इनके सामने मैंने पिक्चर का नंबर लिखा है। What is a family? Family क्या होता है? Group of two or more person related by birth, marriage और अडॉप्शन हु लिव टुगेदर। मतलब ग्रुप होता है लोगों का जो एक साथ रहते हैं, वो किसी ना किसी तरह से एक दूसरे से रिलेटेड हैं, बर्थ से हो सकते हैं, शादी हुई है या अडॉप्शन हुआ है, कोई भी एक रीज़न हो सकता है। ना यहाँ पर आपको पिक्चर्स दिए, ये देखो मिट्टी को निकाल रहे हैं, फिर उसको गूंथ रहे हैं, यहाँ पर पोट बनाए जा रहे हैं, देन उनको जो है पकाया जा रहा है।
सो वही प्रोसेस आपको बताना है। First collecting the clay, clay को इकट्ठा किया जाता है, then needing नीडिंग किया जाता है, उसको गूथा जाता है अच्छे से, देन उसको शेप दी जाती है अलग अलग जो भी बनाना है। उसके बाद हीट किया जाता है, गर्म किया जाता है उन्हें, उसके बाद उसे डेकोरेट किया जाता है। डेकोरेट करने के बाद फिर से रीहीट किया जाता है ताकि जो भी डेकोरेशन उस पर की है वो रहे। नाउ डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स है, the sun rises in the direction, कौन से डायरेक्शन में होता है? ईस्ट में जो है राइज होता है। Adopted Tara in the lesson, actually इसका मुझे समझ नहीं आया कि क्या क्वेश्चन है ये। The capital of India is Delhi and the national game of India is hockey and dash is an example of unstitched cloth, जिसको सिला नहीं गया ऐसा कौन सा क्लोथ है? साड़ी, टर्बन वगैरह, दुपट्टा कुछ भी आप डाल सकते हैं। Now draw draw the picture of a post box. Post box की आपको पिक्चर ड्रॉ करनी है, जैसे ये कर दिया, उसको कलर करना है, उसका यूज़ बताना है। तो यूज़ क्या है, हम उसमें अपने लेटर या पैकेट डाल सकते हैं ताकि जो भी पोस्टमैन है वहाँ से कलेक्ट करके और उसे जहाँ लेकर जाना वहाँ पहुँचा दे। नेक्स्ट है why do we keep the following animals. हम काउ को क्यों रखते हैं? बिकॉज इससे हमें डायरी प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जो भी डेयरी के प्रोडक्ट होते हैं वो सब हमें मिलते हैं। डॉग क्या करता है? हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। Write any two ways of saving water. Water को कैसे सेव कर सकते हैं? Turn off the water while washing clothes और वॉशिंग यूटेंसिल्स और ब्रशिंग योर टीथ। सो उस टाइम पर आप आ, पानी को बंद कर सकते हैं अपनी टैप को। एंड फिक्स लीक, जब भी जहाँ भी आपको लीक दिखाई दे रहा है वहाँ पे उसको फिक्स करवाया जाए, ठीक करवाया जाए। ना यहाँ पर आपको एक पिक्चर दी गई है और इस पिक्चर में देखो ये वाला सीन, ये जो जो भी पिक्चर है ये हाउस के लिए है, ये वाला आपका बैंक का है जो यहाँ है, एक ही बैंक है। इसका मतलब अगर ये पिक्चर है तो मतलब स्टोर्स हैं ये। उसके बाद पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस के लिए ये वाला साइन दिया है, ये आपका पोस्ट ऑफिस हो गया। लाइब्रेरी के लिए इस तरह से उन्होंने बुक बनाई है, ये लाइब्रेरी हो गया। देन फूड यानी कि खाना जहाँ मिल सकता है, कैफ़े वगैरह आप बोल सकते हैं। और ये वाला साइन उन्होंने पुलिस के लिए बनाया है जो यहाँ पर है। पार्क के लिए इन्होंने ट्रीज बनाए हैं एंड फार्म के लिए इस तरह का साइन है। तो हर तरह के साइन इन्होंने यहाँ पर दिए हैं। और ये जो है पेंसिल वाला किसके लिए है? स्कूल के लिए है। Now how many houses are there in the map, तो आपको हाउस काउंट करने हैं कितने हैं। सो टोटल आप अगर काउंट करेंगे तो कितने हो जाएंगे आपके twenty. Then how many parks are there, so कितने ट्रीज हैं पार्क के लिए जो है ट्री बनाया था तो कितने ट्रीज हैं, two. How many stores are there in the map, store कितने हैं जो ये पैकेट बने हुए हैं ये वाले, सो ये कितने हैं यहाँ पर seven. Then draw the symbol of school, अब स्कूल के लिए उन्होंने क्या सिंबल बनाया था, ये पेंसिल। सो ये रहा आपका सिंबल उसका। सो इस तरह से आपको ये जो है सैम्पल पेपर रहेगा, इस तरह से क्वेश्चन आंसर आपके आ सकते हैं इस टाइप के। सो अगर इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए सो Telegram channel पर मिल जाएगी एंड उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। And that's all for today and please like share and subscribe. Thank you.